Hello friends, welcome to Hari technical. दोस्तों आज हम लोग कोरियंट नाम का ये जो एलईडी बल्ब है इसको रिपेयर करेंगे। ये नाइन वाट का है और ये कोरियंट के नाम से है। तो चलिए दोस्तों इसमें क्या फॉल्ट है ये हम लोग रिपेयरिंग करना सीख लेते हैं। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इसको हम लोग सीरीज में टेस्ट करेंगे। तो ये रहा मेरा सीरीज लैंप। तो इससे हम लोग पहले चेक करेंगे कि इसमें ये एलईडी जल रहा है कि नहीं जल रहा है। तो ये रहा सीरीज लैंप है, जल रहा है। अब इसको टेस्ट करेंगे इससे। और दोस्तों देख सकते हैं ये हल्का सा जल रहा है, ज़्यादा फुल रोशनी नहीं, नहीं दे रहा है, ठीक है। तो ये हल्का सा ग्लो कर रहा है। तो इसको हम लोग पहले क्या करेंगे, इसको हम लोग एमपीसीबी को चेंज करके चेक करेंगे कि ये एमपीसीबी भी का फॉल्ट तो है नहीं कि है। तो ये जो एमपीसीबी है इसको चलिए चेक चेंज करके चेक करते हैं। तो इसको वायर को निकाल दूंगा मैं और इसकी जगह मैं दूसरा एमपीसीबी फिट करूंगा। तो ये देखिए मेरे पास ये दूसरा एमपीसीबी है, इसको मैं इसमें कनेक्शन कर लेता हूँ। तो इसका कनेक्शन दोस्तों हो गया है। अब चलिए इसको मैं फिर से टेस्ट करके देखता हूँ कि ये जल रहा है कि नहीं। तो इसको टेस्ट करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं ये मैंने दूसरा एमपीसीबी लगाया हूँ, लेकिन ये है फुल इस ग्लो नहीं कर रहा है, हल्का हल्का ही ग्लो कर रहा है, उतना रोशनी नहीं दे रहा है। इसका मतलब इसका सर्किट का प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए मैं इसका सर्किट को बाहर निकाल के इसका प्रॉब्लम देखते हैं। ये मैं नया एमपीसीबी लगाया हूँ, लेकिन ये फुल ग्लो नहीं कर रहा है। तो इसका एमपीसीबी ओके है, इसलिए इसका सर्किट से प्रॉब्लम है। तो मैं इसका सर्किट खोल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखें ये मैंने सर्किट निकाल दिया हूँ, <clears throat> लेकिन दोस्तों इसका जो कनेक्शन है ये देख सकते हैं, ये लोकल कंपनी वाला फायर का कहाँ कनेक्शन किया हुआ है। तो लग रहा है यहाँ देखिए ये रेजिस्टेंस लगा हुआ है, लेकिन ये रेजिस्टेंस है ये जला हुआ है, ठीक है। तो ये देखिए ये जो रिपेयरिंग जो किया है इसमें एमओवी भी नहीं है। ये जो रिपेयरिंग कर और ये जो इसका कनेक्शन है वो ब्रिज रेक्टिफायर का यहाँ में किए हैं, लेकिन ये सही से किए नहीं हैं, जिसके कारण ये देखिए देख सकते हैं ये ब्रिज रेक्टिफायर में एक लेग यहाँ पर कनेक्शन किए हैं, लेकिन दूसरा लेग में इसका टच हो रहा है। ये देखिए यहाँ पर टच हो रहा है, कहीं इसके कारण ये कम जल रहा है। तो दोस्तों ये जो रिपेयरिंग हुआ है ये सही से रिपेयरिंग नहीं हुआ है। और चलिए इसको हम लोग अच्छा से रिपेयरिंग करते हैं। तो सबसे पहले ये जो वायर है इसको हम लोग सही कर लेते हैं। तो ये ब्रिज रेक्टिफायर का इसको अच्छा से कनेक्शन नहीं हुआ है, ये देखिए। तो अब इसको क्या करेंगे, यहाँ पर सही से कनेक्शन करेंगे। तो ये हो गया सफाई का काम, ये देखिए बढ़िया से हो गया। अब चलिए इसको फिर से टेस्ट करते हैं कि अब क्या दिखा रहा है ये। तो इसका मैंने कनेक्शन कर दिया हूँ। अब चलिए इसको टेस्ट करके देखते हैं। ये देख सकते हैं ये फिर भी कम ग्लो कर रहा है। ये देखिए फुल रोशनी नहीं दे रहा है और थोड़ा ब्लिंकिंग कर रहा है, यानी कि प्रॉब्लम इसका सर्किट में ही है, अभी भी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले सर्किट को ध्यान से देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। और इसको इस जगह में मैं एक पीएफ लगाऊंगा। तो चलिए दोस्तों ये जो पीएफ है इसका इस्तेमाल करते हैं। इसका वैल्यू देख सकते हैं एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस जे चार सौ वोल्ट है, इसका इस्तेमाल मैं करूँगा।
पीएफ लगा के इस्तेमाल करूँगा कि सर्किट में क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए चलिए इसका कनेक्शन हो चुका है। अब इसको मैं आईसी को शॉर्ट करूँगा। अब देखते हैं ये लास्ट में क्या ये तो ये जल रहा है और इसका आईसी का जो मिडिल वाला लेग है इसको मैं शॉर्ट करूँगा। देख सकते हैं इसका रोशनी जो है वो हल्का सा बढ़ रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं इसका आईसी को जो मैं शॉर्ट कर रहा हूँ तो ये इसका रोशनी बढ़ रहा है। अभी देखिए ये हल्का जल रहा है। अब देखिए इसको मैं शॉर्ट करूँगा, ये देखिए रोशनी बढ़ चुका है, ये देखिए। तो दोस्तों प्रॉब्लम इसका आईसी में है। एक बार मैं फिर से आपको दिखा दूं। ये सर्किट भाग रहा है उधर, इसको थोड़ा चलिए अब इसको शॉर्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये रोशनी तेज हो गया, यानी कि इसका आईसी ख़राब होने वाला है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस आई में पीएफ लगा दिया हूँ, स्लिप इसका आईसी को चार लेग को शॉर्ट कर लेना है। ये देखिए, ठीक है, ये देखिए रोशनी बढ़ गया, अब ये देखिए कम हो गया, ठीक है, ये देखिए कम जल रहा है, अब देखिए तेज़ हो जाएगा, ये देखिए। तो इस तरह से आप इस एलईडी को ओके कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। Thank you for watching Hari technical.